एपिसोड के शुरू में कोकोआशी विलेज के लोग फैसला करते हैं कि वो बेलमेरी को बचाने के लिए उसके घर पर जाएँगे। फिर यहाँ पर बेलमेरी को दिखाया जाता है जो खाना बना रही होती है। तभी बाहर से आरलोंग आता है और वो उसका गेट खटखटाता है। बेलमेरी बोलती है, शायद बाहर नामी है और वो गेट खोलने के लिए जा ही रही होती है। तभी वो विंडो से देखती है कि बाहर तो बहुत सारे पायरेट्स खड़े हुए हैं। तभी अंदर से बेलमेरी बोलती है कि अंदर आ जाओ, गेट खुला हुआ है। ये सुनकर आरलोंग अंदर आ जाता है, पर वो देखता है कि वहाँ पर कोई भी नहीं है। तभी बेलमेरी उसे नीचे से एक लात मार देती है और वो उस पर अपनी गन रख के बोलती है कि तुम यहाँ पर गलत आए, मैं एक नेवी ऑफिसर हूँ। ये सुनने के बाद सारे के सारे फिशमैन बेलमेरी पर हंसने लगते हैं। बेलमेरी बोलती है कि ये कोई जोक नहीं था। तभी आरलोंग बेलमेरी की गन को अपने दांतों से तोड़ देता है। ये देखकर बेलमेरी बहुत ज़्यादा चौंक जाती है। फिर यहाँ पर नामी को दिखाया जाता है जो बेलमेरी को बचाने के लिए अपने घर पर जा रही होती है। तभी वहाँ पर एक बूढ़ा सा आदमी जो होता है डॉक्टर, वो आता है और वो उन दोनों को रोक लेता है और वो नामी और नोजिको से बोलता है कि तुम अभी यहीं पर ही रहो, हम बेलमेरी को बचा लेंगे, मेरे पास एक प्लान है। फिर यहाँ पर आरलोंग को दिखाया जाता है जो बेलमेरी को अपनी लातों से मार रहा होता है। ये देखकर नामी बोलती है कि मुझे उसे बचाने के लिए जाना पड़ेगा। तभी गेंजो बेलमेरी के पास पहुँच जाता है और वो बेलमेरी से कहता है कि लड़ने से बढ़िया तो तुम इन्हें पैसे दे दो। और वो कहता है कि एक छोटे के पचास हज़ार बेरीज और बड़े के एक लाख बेरीज हैं। आरलोंग बोलता है कि ये बिल्कुल सही कह रहा है, अगर तुम मुझे पैसे दे दो तो मैं यहाँ से चला जाऊँगा। बेलमेरी गेंजो से कहती है, पर मेरे पास तो सिर्फ एक लाख बेरीज ही हैं। तभी एक ऑक्टोपस वाला फिशमैन आरलोंग से जाके बोलता है कि मैंने अंदर देखा, अंदर तीन लोग का खाना बना रखा है। आरलोंग बोलता है मतलब अंदर तीन लोग रहते हैं। तभी गेंजो आरलोंग से बोलता है कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, उसने आज मुझे और मेरे दोस्त को डिनर पर बुलाया था, इसलिए वहाँ तीन लोग का खाना बना के रखा है। तभी एक फिशमैन पीछे से बोलता है कि ये बिल्कुल सही कह रहा है, इस विलेज के रिकॉर्ड में भी बेलमेरी अकेले ही रहती है, उसका मतलब बेलमेरी के साथ कोई भी नहीं रहता। ये सुनकर नामी और नोजिको बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं कि उनका नाम बेलमेरी के साथ है ही नहीं। तभी डॉक्टर बोलता है कि अगर तुम यहाँ से चले जाओगे तो बेलमेरी बच जाएगी। नोजिको बोलती है, अगर बेलमेरी को बचाने की बात है तो मैं ज़रूर यहाँ से चली जाऊँगी। और वो जाने के लिए तैयार हो जाती है। नामी बोलती है, मैं यहाँ से बेलमेरी को छोड़ के कभी भी नहीं जाऊँगी। तभी यहाँ पर आरलोंग को दिखाया जाता है जो पैसे लेकर विलेज से जा रहा होता है। तभी पीछे से बेलमेरी बोलती है कि रुक जाओ, तुम्हें क्या लगा कि ये मैंने अपने पैसे दिए हैं? और वो कहती है कि ये मेरी बेटियों के पैसे हैं। ये सुनकर गेंजो उससे बोलता है कि तुम ये क्या कह रही हो? बेलमेरी बोलती है कि मैं ऐसे झूठ नहीं बोल सकती, मैं ये नहीं कह सकती कि मेरी बेटियां नहीं हैं। और वो कहती है चाहे हमारे बीच में खून का रिश्ता ना हो पर वो मेरी बेटियों से भी बढ़कर हैं। ये सुनकर नामी और नोजिको उसके पास आकर उसे गले लगा लेती हैं। बेलमेरी उससे बोलती है कि मैंने तुम्हें ज़्यादा कुछ नहीं दे पाया, इसके लिए सॉरी।
नामी और नोजिको उससे बोलती हैं कि हमें कुछ भी नहीं चाहिए, हमें बस आप चाहिए, बस आप सही रहो, वही हमारे लिए काफ़ी है। तभी पीछे से आरलोंग बोलता है, मतलब तुमने मुझसे झूठ बोला, अब मैं तुम्हें मार दूँगा। और वो बेलमेरी को मारने के लिए जा रहा होता है। गेंजो बेलमेरी को बचाने की कोशिश करता है, पर उससे पहले ही एक फिशमैन गेंजो को आकर मार देता है। सारे के सारे विलेज वाले भी बेलमेरी को आकर बचाने की कोशिश करते हैं, पर इसका कोई भी फ़ायदा नहीं होता क्योंकि वो फिशमैन को नहीं हरा पाते। आरलोंग बेलमेरी से बोलता है कि अब तुम मरने वाली हो। बेलमेरी नामी और नोजिको को अंदर फेंक देती है। आरलोंग अपनी गन को बेलमेरी के ऊपर रख देता है। बेलमेरी नामी और नोजिको से कहती है कि तुम कभी भी मरना मत। और तभी आरलोंग अपनी गन को फायर कर देता है और वो बेलमेरी को नामी और नोजिको के सामने मार देता है। ये देखकर नामी और नोजिको रोने लगते हैं। आरलोंग बेलमेरी को मारने के बाद हंस रहा होता है और वो कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा ताकतवर हूँ। तभी एक ऑक्टोपस वाला फिशमैन बेलमेरी के पास से नामी का नक्शा उठाता है और वो कहता है कि ये तो एक मैप है। नामी बोलती है कि ये मेरा मैप है, तुम इसे मुझे वापस कर दो। तभी आरलोंग उस मैप को लेकर बोलता है कि ये तो बहुत अच्छा बना है, मुझे इसे भी अपने साथ लेकर जाना चाहिए। और वो अपने फिशमैन से बोलता है कि नामी को भी अपने साथ ले चलो। वो फिशमैन नामी को अपने साथ लेकर जा रहा होता है। तभी गेंजो आरलोंग के सामने आकर बोलता है कि मैं तुम्हें नामी को नहीं ले जाने दूँगा। तभी एक फिशमैन गेंजो को आकर वहाँ पर मार देता है और वो नामी को अपने साथ ले जाते हैं। फिर यहाँ पर कोकोआशी विलेज को दिखाया जाता है जो बहुत ही ज़्यादा बुरी हालत में होता है। तभी यहाँ पर गेंजो को दिखाया जाता है जो बोलता है कि वो लोग नामी को अपने साथ ले गए और हम कुछ भी नहीं कर पाए। फिर यहाँ पर दूसरा एक दिन दिखाया जाता है जहाँ पर सारे के सारे कोकोआशी विलेज के लोग एक जगह इकट्ठा होकर अपना प्लान बनाते हैं कि वो आरलोंग से नामी को ज़रूर लेकर आएँगे। और वो सब आरलोंग पार्क की तरफ़ जा ही रहे होते हैं, तभी पीछे से नामी आ जाती है। सब ये देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि नामी खुद से वापस आ गई। नामी उनसे जाकर बोलती है कि अब आपको मेरी कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब मैं एक आरलोंग की पायरेट हूँ। ये सुनकर गेंजो उससे कहता है कि तुम ये क्या कह रही हो। नामी बोलती है कि वो लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, देखो उनने मुझे बहुत सारे पैसे भी दिए और वो लोग ये चाहते हैं कि मैं अपना वर्ल्ड मैप बना के अपना सपना पूरा करूँ। नोजिको उससे बोलती है कि क्या तुम पागल हो गई हो, तुम ऐसा कैसे कर सकती हो, क्या तुम भूल गई उसने हमारी माँ को कैसे मारा था। तभी गेंजो बोलता है कि ये बदल गई है नोजिको, तुम्हें इससे कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है, इसे यहाँ से जाने दो। और वो नामी से बोलता है कि अब तुम यहाँ से चले जाओ और यहाँ वापस कभी भी मत आना। नामी ये सुनकर वहाँ से रोते रोते चली जाती है। फिर रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर नामी एक जगह पर बैठी होती है। तभी नोजिको वहाँ आकर उससे पूछती है, तुमने ये सब क्यों करा? नामी नोजिको से बोलती है कि मैंने ये इसलिए करा ताकि मैं कोकोआशी विलेज को उस आरलोंग से बचा सकूँ। और वो बताती है कि मैंने और आरलोंग ने एक डील करी है, अगर मैं उसे सौ मिलियन बेरीज दे दूँगी तो वो ये कोकोआशी विलेज छोड़ के चला जाएगा। नोजिको बोलती है कि सौ मिलियन बेरीज तो बहुत ज़्यादा होती हैं, तुम उन्हें सौ मिलियन बेरीज कैसे दे सकती हो?
नामी बोलती है कि मैं उनका वर्ल्ड मैप बना रही हूँ और उसके बदले में वो मुझे पैसे देंगे। नोजी को बोलती है, तुमने विलेज वालों को ये क्यों नहीं बताया कि तुम हमारे विलेज को बचाना चाहती हो, इसलिए तुम ये सब कर रही हो। नामी बोलती है, क्योंकि मैं सब कुछ अकेले करना चाहती हूँ। और वो कहती है कि मैं एक ना एक दिन arlong से अपने विलेज को छुड़ा लूँगी, उसे सौ मिलियन बेरीज देकर। फिर अभी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर उसॉप बोलता है, इसका मतलब नामी बहुत ज़्यादा अच्छी है। सांजी एकदम गुस्से में कहता है कि मैं उस arlong को नहीं छोड़ूंगा, चलो अभी चल के उसे मारें। तभी नोजिको सांजी को एक लात मार के बोलती है कि मैंने ये कहानी तुम्हें इसलिए सुनाई है ताकि तुम यहाँ से चले जाओ, क्योंकि नामी सब कुछ अकेले करना चाहती है और वो नहीं चाहती कि कोई भी बीच में आए। तभी यहाँ पर दिखाया जाता है कि उन्हें कोई झाड़ियों में से देख रहा होता है और वो होते हैं जॉनी और योसाकू, वो वहाँ से नहीं गए होते हैं और वो नामी की कहानी सुनकर रो रहे होते हैं। नोजिको बोलती है कि नामी सौ मिलियन बेरीज जल्दी से जल्दी इकट्ठा करने के लिए पायरेट्स से सारा का सारा खजाना चुरा के आती है और वो बताती है कि वो एक जगह पर उस सारे के सारे खजाने को रख रही है ताकि जब दस मिलियन बेरीज हो जाएं तब वो उसे arlong को दे सके। तभी यहाँ पर नामी को दिखाया जाता है जो हंसकर कहती है कि अब तो सौ मिलियन बेरीज होने ही वाली हैं। फिर यहाँ पर लूफी को दिखाया जाता है जो कोकोवाशी विलेज में घूम रहा होता है। तभी वो देखता है कि सामने से नेवी ऑफिसर एक आदमी को लेकर आ रहे हैं और वो ये देखकर बहुत ज़्यादा चौंक जाता है। यहाँ पर नेवी ऑफिसर गेंजो से बोलता है कि जल्दी से मुझे नामी के घर पर ले चलो। जैसे ही नेवी ऑफिसर उस आदमी को लेकर वहाँ से चले जाते हैं, लूफी बोलता है कि उस आदमी के हेड पर तो बहुत अजीब सी चीज़ है, वो कितनी अजीब सी लग रही है। फिर यहाँ पर नामी को दिखाया जाता है जो अपने घर से बाहर निकलकर बोलती है कि बस मुझे एक और बार चोरी करनी है और मेरी सौ मिलियन बेरीज हो जाएंगी। तभी वहाँ पर नेवी ऑफिसर आ जाते हैं। नामी ये देखकर बहुत ज़्यादा चौंक जाती है कि वो क्यों आए हैं। तभी वो नेवी ऑफिसर नामी से जाके बोलता है कि हमने सुना है कि तुम पायरेट्स का ख़जाना चुराती हो और वो कहता है कि मुझे वो सारा का सारा ख़जाना चाहिए क्योंकि वो सारा का सारा ख़जाना गवर्नमेंट का है और तुम्हें उस ख़जाने को हमें वापस करना पड़ेगा।